जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dabang classes पर। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं science का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाता है, जन्तु जगत, animal kingdom से रिलेटेड क्वेश्चन आज हम पढ़ने वाले हैं। और जन्तु जगत में कौन-कौन से वर्ग आते हैं और उनसे कैसे कैसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं, वह सभी क्वेश्चन आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। और ये सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए हैं और आपके आने वाले एग्जाम्स में भी जरूर पूछे जाएंगे, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। तो चलिए देखते हैं, यहां पर सर्वप्रथम हम लोग animal kingdom में या जन्तु जगत में प्रोटिस्टा या प्रोटोजोआ से रिलेटेड सबसे फर्स्ट देखते हैं कि इनमें कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो आप लोगों से अक्सर पूछे जाते हैं। तो यहां पर फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखेंगे दोस्तों, तो यहां पर फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था, अमीबा जैसे जीवों के मामले में होने वाला अलैंगिक प्रजनन जिसमें एक जीव के विभाजित होने पर दो जीव उत्पन्न होते हैं, क्या कहलाता है? अमीबा में जो प्रजनन होता है दोस्तों वह क्या कहलाता है, आप लोगों से यह पूछा जा रहा है। तो बताइए इसका जो करेक्ट आंसर है वह क्या होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वह होने वाला है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी, बाइनरी विखंडन। क्या कहा जाता है? बाइनरी विखंडन। अमीबा जैसे जीवों में बाइनरी विखंडन के द्वारा अलैंगिक प्रजनन होता है, जिसमें जो एक जीव है वह विभाजित होकर दो नए जीव बन जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो यदि आपसे पूछा जाए कि अमीबा में कैसे प्रजनन होता है तो आपका आंसर होगा विखंडन विधि के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहां पर क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है अमीबा में प्रजनन कैसे होता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, द्विखंडन के द्वारा होता है। अमीबा एक कोशिकी जीव होता है। अमीबा जो है यह प्रोटोजोआ संघ का प्राणी है। अमीबा में प्रजनन द्विखंडन या बाइनरी विखंडन विधि के द्वारा होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आपसे पूछा है द्विखंडन द्वारा प्रजनन किसमें होता है, तो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अमीबा में होता है। इन क्वेश्चन को कई बार एग्जाम में पूछा गया, इसीलिए मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं। अमीबा में किस प्रकार का अलैंगिक प्रजनन होता है आपसे पूछा गया, तो ऑप्शन नंबर बी, बाइनरी विखंडन के द्वारा अमीबा में प्रजनन होता है। अमीबा जो है एक कोशिकी जीव का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए दोस्तों आपसे क्या पूछा गया है, यहां पर पूछा है स्यूडोपोडिया खालिस्तान पर मौजूद अंगुली जैसी आकृति वाली संरचनाएं हैं, हाइड्रा, अमीबिया, केचुआ या पैरामीशियम पे। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का option number C, amoeba. Pseudopodia amoeba पर मौजूद अंगुली जैसी आकृति वाली संरचनाएं हैं। स्यूडोपोडिया या इसे हम हिंदी में कहते हैं कूटपाद। क्या कहते हैं दोस्तों? कूटपाद। स्यूडोपोडिया या कूट, जो कूटपाद होता है या अमीबा पर मौजूद अंगुली जैसी आकृति वाली संरचनाएं हैं। अमीबा में कूटपादों या स्यूडोपोडिया के द्वारा ही गमन होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर आपसे पूछा गया है क्लाइडोमोनास इनमें से किस किंगडम से संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है क्लेमाइडोमोनास इनमें से किस किंगडम या वर्ग से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी प्रोटिस्टा वर्ग से या प्रोटिस्टा किंगडम से संबंधित है। प्रोटिस्टा में एक कोशिकी जीव तथा यूकैरियोटिक जीव शामिल किए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, तो यहां पर आपसे पूछा गया है बहुविखंडन के द्वारा खालिस्तान एक साथ अनेक संतति कोशिकाओं में विभाजित होता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी प्लाज्मोडियम। बहुविखंडन के द्वारा प्लाज्मोडियम एक साथ अनेक संतति कोशिकाओं में विभाजित होता है। प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ संघ का प्राणी है। बहुविखंडन अलैंगिक प्रजनन की एक प्रक्रिया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है, तो यहां पर आपसे पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा जीव बहुविखंडन द्वारा प्रजनन करता है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से कौन सा जीव ऐसा है जो बहुविखंडन द्वारा प्रजनन करता है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का option number C Plasmodium. Plasmodium जीव जो है यह बहुविखंडन के द्वारा क्या करता है दोस्तों, प्रजनन करता है। आप लोगों को अच्छे से याद होना चाहिए। बहुविखंडन में जनन कोशिका नए जीवों के निर्माण के लिए विभाजित होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है यहां पर बहुविखंडन द्वारा प्रजनन कौन करता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है प्लाज्मोडियम, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकी जीव का उदाहरण है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा है इनमें से कौन सा एक एक कोशिकी जीव का उदाहरण है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए प्रोटोजोआ। ठीक है, दिए गए ऑप्शंस में जो प्रोटोजोआ होते हैं, प्रोटोजोआ संघ के जो प्राणी होते हैं ये एक कोशिकी जीव के उदाहरण होते हैं। प्रोटोजोआ प्रोटिस्टा के अंतर्गत आते हैं। प्रोटोजोआ एक कोशिकी जीव होते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए दोस्तों यहां पर आपसे क्या पूछा है, एक कोशिका के दो समान संतति कोशिकाओं में विभाजन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी द्विखंडन कहा जाता है। एक कोशिका के दो समान संतति कोशिकाओं में विभाजन की प्रक्रिया को द्विखंडन कहा जाता है। जैसे अमीबा प्लाज्मोडियम में प्रजनन द्विखंडन विधि के द्वारा होता है। इनमें द्विखंडन एक प्रकार अलैंगिक प्रजनन तथा कोशिका विभाजन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अभी तक हमने जो प्रोटिस्टा या प्रोटोजोआ संघ था उससे रिलेटेड क्वेश्चन देखे। अब हम पोरीफेरा संघ या पोरीफेरा किंगडम से रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे animal kingdom में। तो चलिए शुरू करते हैं। यहां पर फर्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है खालिस्तान के प्राणी अगतिशील होते हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया इनमें से किस संघ के प्राणी अगतिशील होते हैं।
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, पोरीफेरा संघ के प्राणी जो होते हैं दोस्तों यह अगतिशील होते हैं। पोरीफेरा जीवों के शरीर में असंख्य छिद्र पाए जाते हैं, इसलिए इसको स्पंज के रूप में जाना जाता है। तो इसका दूसरा नाम आप याद रख सकते हैं, पेरीफोरा का जो हिंदी में हम लोग सामान्य नाम जानते हैं वो क्या जानते हैं, स्पंज जानते हैं। ये आपको याद होना चाहिए। तो इनके शरीर में असंख्य छिद्र होने की वजह से इन्हें स्पंज के नाम से जाना जाता है, अर्थात स्पंज को ही पोरीफेरा नाम दिया गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा है, निम्न में से क्या अचल होते हैं और एक ठोस आश्रय सपोर्ट से जुड़े होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, साइकॉन। साइकॉन जो होते हैं यह अचल होते हैं। अब साइकॉन को क्या कहा जाता है, तो साइकॉन को स्पंज कहा जाता है। ये स्पंज, पेरीफोरा, साइकॉन सब एक ही नाम है, ठीक है दोस्तों। तो साइकॉन या स्पंज एक अमेरुदंडी पेरीफोरा संघ का समुद्री जीव है। यह मीठे एवं खारे पानी में पाया जाता है। यह जंतु कॉलोनी बनाकर अपने आधार से चिपके रहते हैं। यह एकमात्र जंतु है जो चल नहीं सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, खालिस्तान श्वसनी, उत्सर्जक और परिसंचरण वाले अंगों में से रहित होते हैं। Sponge, threadworm, tapeworm, liver fluke. तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह क्या होगा, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर एक, स्पंज। स्पंज श्वसनी, उत्सर्जक और परिसंचरण वाले अंगों से रहित होते हैं, मतलब इनमें ना तो श्वसन अंग पाया जाता है, ना ही उत्सर्जन अंग और ना ही परिसंचरण अंग पाया जाता है। यह अचल होते हैं, अपनी जगह पर ही रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहां पर आपसे क्या पूछा है, जीव विज्ञान में स्पंज क्या है, एक कवक है, एक पौधा है, एक जीवाश्म है या एक पशु है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी, एक पशु है। जीव विज्ञान में स्पंज या पेरीफोरा जो होते हैं एक पशु है जिन्हें animal kingdom के पेरीफोरा संघ में रखा गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों यहां पर अब हम animal kingdom के तीसरे पार्ट को पढ़ेंगे, मतलब जो तीसरा वर्ग है उसे पढ़ते हैं सिलेंट्रेटा। ठीक है, अब हम देखेंगे सिलेंट्रेटा वर्ग में किन किन जीवों को रखा जाता है। तो चलिए देखते हैं यहां पर फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, खोल के भीतर से निकलने वाले अर्क जिसका तकनीकी नाम सोप है को इनमें से किस नाम से जाना जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है मदर ऑफ पर्ल के नाम से जाना जाता है। खोल के भीतर से निकलने वाले अर्क जिसका तकनीकी नाम सोप है इसे मदर ऑफ पर्ल के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, तो यहां आपसे पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा शरीर कोशिकाओं की दो परतों से बना है। चार ऑप्शन आपको दिए गए, पूछा गया इनमें से किसका शरीर कोशिकाओं की दो परतों से बना है। तो राइट आंसर होगा option number D, hydra. Hydra का जो शरीर है यह कोशिकाओं की दो परतों से मिलकर बना होता है। एक क्वेश्चन हाइड्रा से हमेशा पूछा जाता है कि हाइड्रा में जो प्रजनन होता है वह किस विधि के द्वारा होता है, तब आपका आंसर होगा मुकुलन विधि के द्वारा होता है। हाइड्रा में प्रजनन मुकुलन विधि के द्वारा होता है। इनकी बाहरी परत एपिडर्मिस स्तर तथा भीतरी परत में गैस्ट्रोडर्मिस स्तर की बनी होती है।
इनमें पुनर्उद्बोधन की क्षमता पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है दोस्तों, तो यहां पर पूछा है निम्न में से कौन सा जीव पुनर्जनन और मुकुलन द्वारा प्रजनन कर सकता है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से ऐसा कौन सा जीव है जो पुनर्जनन और मुकुलन दोनों के द्वारा ही, रीजनरेशन एंड बडिंग दोनों के द्वारा प्रजनन कर सकता है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का option number C hydra. Hydra जो है यह पुनर्जनन, री रीजनरेशन और मुकुलन बडिंग दोनों के द्वारा ही प्रजनन कर सकता है। हाइड्रा जो है दोस्तों यह मुख्यतः तालाब, झील, पोखर, गड्ढों में जीवाश्म जलीय पौधे या वस्तुओं से चिपके होते हैं। हाइड्रा पुनर्जनन और मुकुलन दोनों के द्वारा प्रजनन कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन मुकुलन द्वारा प्रजनन करता है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, हाइड्रा जो होता है यह मुकुलन के द्वारा प्रजनन करता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहां पर आपसे क्या पूछा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है हाइड्रा प्रजनन करता है किस विधि के द्वारा, मुकुलन विधि के द्वारा। किस विधि के द्वारा, मुकुलन विधि के द्वारा। और विखंडन के द्वारा कौन करता है, तो विखंडन के द्वारा आपका आंसर होगा प्लाज्मोडियम और अमीबा करते हैं। और बाइनरी विखंडन के द्वारा कौन करता है, तब आपका आंसर होगा अमीबा करता है। यहां पर विखंडन के द्वारा प्लाज्मोडियम और बाइनरी विखंडन या द्विविखंडन विधि के द्वारा करता है अमीबा प्रजनन, ठीक है। और बहुविखंडन के द्वारा कौन करता है, इसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना, हमने आपको बताया है वीडियो में ही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहां पर पूछा है खालिस्तान में मुकुलन द्वारा प्रजनन होता है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, हाइड्रा में मुकुलन के द्वारा प्रजनन होता है, बडिंग विधि के द्वारा प्रजनन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खालिस्तान का शरीर कोशिका की दो परतों से बना होता है, सिलेंट्रेटा, नेमेडोटा, प्लेटी हेलमिन्थिस या फिर एनालिडा। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, सिलेंट्रेट या सिलेंट्रेटा जो वर्ग होता है animal kingdom का, इनका शरीर कोशिका की दो परतों से बना होता है और जिसमें पहली परत या बाह्य स्तर की जो परत है वो एक्टोडर्म तथा दूसरी अंतः स्तर की जो परम है वह एडोडर्म होती है। सिलेंट्रेटा एक बहुकोशिकीय जीव है जिसका उदाहरण है हाइड्रा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है हाइड्रा, स्टारफिश, प्लेनेरिया निम्न में से किस प्रक्रिया के द्वारा उत्पन्न होते हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, पुनर्जनन के द्वारा। हाइड्रा, स्टारफिश और प्लेनेरिया जो है या पुनर्जनन रीजनरेशन विधि के द्वारा उत्पन्न होते हैं। यदि हाइड्रा तथा प्लेनेरिया जैसे सरल प्राणियों को कई टुकड़ों में काट दिया जाए तो प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर एक नया पूर्ण जीव बन जाता है। यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? पुनर्जनन कहलाती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, निम्नलिखित जानवरों में से कौन सा ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से कौन सा जानवर ऐसा है जो ट्रिप्लोब्लास्टिक वर्ग का नहीं है। राइट आंसर इसका होगा option number A, option number A jellyfish. Jellyfish जो है यह ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर मुकुलन बडिंग द्वारा पुनरुत्पादित करता है और पुनर्जनन कार्यान्वित कर सकता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का option number B hydra. Hydra जो है यह मुकुलन या बडिंग विधि के द्वारा पुनरुत्पादित होता है या पुनर्जनन कर सकता है। और हाइड्रा जिसे हम हिंदी में जल व्याल के नाम से जानते हैं, क्या जानते हैं हाइड्रा को हिंदी में किस नाम से जाना जाता है? जल व्याल के नाम से जाना जाता है। निडेरिया या सिलेंट्रेटा संघ का जंतु है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ ऐसे ही science के महत्वपूर्ण प्रश्न पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा है, खालिस्तान में मुकुलन द्वारा प्रजनन होता है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का option number C hydra. Hydra में मुकुलन के द्वारा प्रजनन होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है कलिका द्वारा विकसित नया जीव है, कीटाणु, हाइड्रा, पैरामीशियम या अमीबा। यह भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका एट्थ क्लास का क्वेश्चन है एनसीईआरटी बुक में। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी हाइड्रा जो होता है यह कलिका के द्वारा विकसित जीव होता है। हाइड्रा जो होता है दोस्तों कुछ ऐसा होता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, पहले इस रूप से एक छोटी सी कली के जैसे एक इसमें मतलब इसी का अंग फूलता है, फिर ये क्या होता है और बड़ा होता है, फिर ये थोड़ा और बड़ा होता है। जब ये काफी विकसित हो जाता है तो इससे अलग हो जाता है, इससे अलग होकर एक क्या बन जाता है, एक नया जीव बन जाता है, एक नया हाइड्रा बन जाता है। तो मतलब ये जो कली जैसा इसमें उभार होता है, ये जो आपकी फूल की कली होती है ऐसा एक उभार होता है, मतलब इसे कलिका कहते हैं। तो कलिका द्वारा एक नया जीव किसमें विकसित होता है, हाइड्रा में विकसित होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा है, खालिस्तान बडिंग की प्रक्रिया द्वारा प्रजनन के लिए पुनर्जनन कोशिकाओं का उपयोग करता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी हाइड्रा जो होता है यह बडिंग प्रक्रिया द्वारा प्रजनन के लिए पुनर्जनन कोशिकाओं का उपयोग करता है। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे महत्वपूर्ण जो आप लोगों के animal kingdom से संघ थे, जैसे कि पेरीफोरा, प्रोटिस्टा और आपका साथ ही साथ प्रोटोजोआ और आप लोगों का जो सिलेंट्रेटा वर्ग था। तो इनसे रिलेटेड सारे जितने भी क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन सकते हैं तो वो हमने पढ़ लिए। और आने वाले जो नेक्स्ट वीडियो उसमें हम प्लेटी, हेलमिन्थीज, एनालिडा, आर्थ्रोपोडा इन सभी से भी रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो कि आप लोगों से एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। तो जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है फटाफट वीडियो को लाइक करें। साथ ही साथ यदि आप लोग एमपी गवर्नमेंट की किसी भी एग्जाम या फिर रेलवे की किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें ताकि आप लोगों का भी इन एग्जाम्स में सिलेक्शन हो सके। जय हिंद दोस्तों।